धमपद 2.1, 2.2 और 2.3 यानि 21.22 की कथा कहानी ये कहानी पूरे धमपद की सबसे ज़्यादा इंट्रेस्टिंग और सबसे ज़्यादा पेड़ना दायक और बहुत ही लंबी और अच्छी कहानी है ये कहानी दो राणियों की है एक सामावती और एक मागंडी है या मागंडी है मागंडी है और सामावती की एक कहानी उद्देन जो राजा थे राजा उद्देन उद्देन या उद्देन दोनों नाम उनके बोले जाते हैं वो उनके पती थे, उनकी राजा थे सबसे पहले हम सामावती के वार में बताएंगे सामावती एक कौसंबी के पास में छोटा सा नगर था छोटा सा कस्वा जिसको नगर या गाउं क्योंकि नगर नाग से बना हुआ है नाग लोग जहां रहते थे, वहां उसको नगर बोलते हैं, उसका नाम था भद्धवती, भद्ध जो शब्द मैंने आपको पहले बताया है, आप उसमें देख सकते हैं, भद्ध सार जो होता है, यानि भद्ध माने बहुत अच्छा, भद्धवती उसका नाम था, कस्वे का न सम्भी के जो घोसित या घोसक नाम के सेठी थे ब्यापारी थे उनके साथ पर चलता था नगर दौनों ने कभी एक दूसरे को देखा नहीं ब्यापार का और उफारों का आदन परदान चलता रहता था जो भदवतिय सेठी थे यानि सेठ थे उनकी एक पुत्री थी जो मैंने आपको अभी बदाया उसका नाम था सामावति या सामा सामा बोलते हैं जो काली औरते होती हैं हमारे हैं उनको सामा बोलते हैं और सामावति का मतलब सामा रंग वाली वो उनका नाम था, बड़ी सुशील थी, बड़ी सुन्दर, बड़ी बुधिमान, वो कन्या थी, हुआ यों के भदवती के अंदर, यानि जहां सामा रहती थी और जहां भदवती है उनके पिता रहते थे, ब्यापार करते थे, वहाँ पर महामारी फैल गई, महामारी उन दिन भी खतम हो जाती थी, मगर इस बीच में अज्यानता की वैसे, जानकारी के अभाब की वैसे, बहुत सारे लोगों को और जानवरों को मार देती थी, उसको महामारी बोलती थे, महामाने बड़ा और मारी माने मार, तो उस महामारी में सारे के सारे जो भदवती के लोग थे, उन्होंने अपनी जान बचाने के लिए भदवती को छोड़ना मुनासिफ समझा उचित समझा और वो छोड़के जाने लगे। तो जो भदवतीय थे यानि समावती के पिता थे उन्होंने भी जिर्ण लिया कि वो अपना सब कुछ वहां से छोड़के और कौसम भी चले जाएंगे। पुरे दिन चलता था और 365 दिन चलता था। उसकी व्यवस्ता वहां का एक मैनेजर समालता था। तो उनकी जो पुत्री थी क्योंकि पिता बीमार हो गए बदवती है और उनकी माता बीमार हो गई तो वो खुद खाना लेने के लिए गई। जब वो वहां पिंट दान में भुजन दान में खाने के लिए गई तो उसने तीन लोगों का खाना वहां से लिया तीन हिस्से लिये। तीन हिस्से लेके वो आई खाना खाया सुबह देखा तो उन दोनों में से एक की मिर्टी हो गई तो वो सिर्फ दो लोग बचे अगले दिन वो दो लोगों का खाना ले लेने गई और उसने वहां दो लोगों का खाना लिया और लेके आ गई ये बात जो वहां का मेनेजर थ तो उसने वहाँ सिर्फ एक दिन का तीसे दिन खाना लिया जब उसने एक दिन का खाना लिया एक बंदे का एक विक्ती का यानि स्वेम अपना खाना लिया तो जो मेनेजर था उसने थोड़ा सा एक वेंग में कहा कि लगता है तुम्हें आज अपनी भूग का पहचान हुई है आज तुम्हें पता चला है कि कितना खाना खाना चाहिए सामावती पहले से ही प्रशान थी वह वहां रोने लगी उसने कहा क्या बात करते हो भाई पहले दिन हम तीन लोग थे मेरे माता पिता मैं दूसरे दिन हम दो लोग रहे गए और आज मैं अकिली रहे गई मेरे माता पिता एक्सपार हो गए वो मिट्ट्व को प्राप्थ हो गए ये सुनके जो मेनेजर था वो बड़ा व्यग्र हुआ उदास हुआ और उसने कहा कि धाडस बदाया कि अब तुम अखेली हो तुम मेरी पुत्री बनके रहो और ये जो यहां काम चलता है भोजन दान का ये बड़ा वैसा काम है यहां बड़ा शोर सरावर रहता है तुम इसको थोड़ा सा समहालो और यहीं रहो सामावती के पास में कोई और आप्सन था नहीं और वो उनकी पुत्री बनके वहीं देने लगी तो उस जब वहां उसने देखा क्योंकि बुद्धिमान थी तो उसने सारी व्यवस्ता बहुत अच्छी कर दी पहले जो आता था खाना खाने वाले खाना लेने वाले खाना जाने वाले उन सब का आना जाना एकी गेट से होता था उसने अपनी बुद्धि मानी से आने जाने वालों का रास्ता अलग-लग करा दिया वहाँ फिर बिना कोला हल के बिना शोर सरावे के खाने की व्यवस्ता, भोजन की व्यवस्ता चलने लगी जो घोसित थे, घोसित ने जब ये देखा कि अब यहाँ शोर सरावा नहीं होता तो बड़े प्रसंद हुए और जब ये पूछा कि ये कैसे हुआ तो उसने कहा कि ये मेरी पुत्री ने किया है मैंने ज़न्ने कहा, घोसित ने कहा कि जहां तक मुझे मालूम है आप ही कोई पुत्री नहीं, उसने फिर उस सारी गटना बताई और बताई कि ऐसे ऐसे ये बदवती से आये हुए है जो बदवती है प्यापारी थे उनकी सिठी है, उनकी पुत्री है ये सुनकर जो घोसित थे उनको बड़ा आगात लगा क्योंकि वो दोनों दोस्त थे मगर एक दूसरे को देखा नहीं वो उसको अपने साथ ले गए और अपनी पुत्री बना के उसको रखा और वहां सामावती अपना रहने लगी, सामावती जब वहां रहने लगी, तो कुछ दुनवाद वहां एक मेला हुआ उस मेले में वो गई और मेले में जागे क्योंकि वो सुन्दर थी, यूपती थी, जवान थी शुशील थी, बुद्धिमान थी इसलिए मेले में जब गई तो राजा उध्यन की निगा उस पर पड़ी और राजा उध्यन मोहित हो गए और राजा उध्यन ने घोसित से उनके वैवा का प्रिस्ताब किया और मांगा उनका हाथ मांगा चुकि सेठी, नगर सेठी की एक अपनी पहचान होती है, नगर सेठी बहुत पाफुल होता है इसलिए घोसित ने मना कर दिया कि नहीं मैं अपनी पुत्ति की शादी आप से नहीं करूँगा मगर सामावती बहुत सुल्जी हुई थी वो जानती थी कि अगर ये मेरे दत्तक पिता अगर मना करेंगे तो राजा उध्यन इनका नुक्सान कर देंगे इसलिए उसने कहा कि आप चिंतन ना करें मैं बात करती हूँ और आपकी इज़त पे कोई आच नहीं आएगी वो राजा के पास गई है वहाँ उसने सर्त रखी कि वो उसको पत्रानी मनाए पत्रानी मनाने के बाद अगर वो बनाता है तो ठीक है फिर वो दोनों की शादी होई और वो राजा उदियन की पत्रानी सामावती बन गई ये सामावती के राजा उदियन के महल में पहुँचने की कहानी है अब मागंडिय क्या थी मागंडिया मागंडिया कमासपुर में बहार से आया हुआ व्यक्ति भारत में रहता है उसको बही कमासपुर में रहते थे कमासपुर धंग जो नगर है वो कुरू परदेश का है कुरू परदेश जो जिसको आज की रेट में हरियान और पंजाब बोलते है वो कुरू परदेश है, आप मैं कुरू चेत का नाम सुना होगा, कुरू यहीं से बना हुआ है तो कुरू जो परदेश था, उस कुरू परदेश के एक छोटे से नगर कमास धम जो निगम है, जहां आज की डेट में कमास का बहुत बड़ा पगड़ा भी बना हुआ है वहाँ पर जो मागंडिये रूपवती लड़की जो मागंडिय जिसका नाम था उसके लिए एक अच्छे वर्की तलास में था वहीं पर जो भार्द्वाज नाम का बही रूपवती था वो वहाँ एक आसन बना कर रहता था जब भग्नवान बुद्ध कम्मासपुर धम्म में आये तो वहाँ जो भार्दुआज नाम का व्यक्ति था उससे वातलाप हुआ वातलाप में वो निकम्मा साबित हुआ तो भग्नवान वहाँ से चल दिये भार्दुआज के आसरम में उस व्यक्ति ने जो मागंडिय था उसने देखा था भगवान बुद्ध को और वो उन पे मोहित हो गया उसको लगा कि मागंडिय जो उसकी पुत्री है उसके लिए ये व्यक्ति अच्छा रहेगा हाला कि ये समन है ये शादी नहीं करेगा मगर मे एक बहुत अच्छा वर्द दिखाए दिया है सायद हमारी बात बन जाए जब वो वहां से गए तो उन्हें पता चला कि अब ये जो भार्दुआज व्यक्ति था उसके यहां से भगवान बुद्ध उसको निकम्मा कहके आगे बढ़ चुके हैं तो वो पीछे-पीछे उनक कामी हूँ और मैं अब सम्यक्सम बुद्ध हूँ मैं शादी नहीं कर सकता मैं इन सबसे परह हो चुका हूँ उन्होंने से आगे ये कहा कि जब मैं बोधी बैक्ष के नीचे बैठा हुआ था और मार ने मुझे पे हमला किया तो उसकी जो तीन पुत्रिया थी तरशना यानि तीसरी पुत्री का नाम था राग यानि जो ये राग और एरती और तरशना जो थी इन तीनों ने ये तीनों क्वालिटी हैं कोई औरत का नाम नहीं है जो तरशना है तरशना का मतलब तरणा होता है क्रेविंग्स होती है जिसमें हमें चाहिए चाहिए होता है या बहुत ज तो वहां भी उन्होंने उसको विफल कर दिया तो उन्होंने कहा कि अब मेरी कहीं कोई इक्षा नहीं है और जो सरीर होता है वो मल मुत से भरा होता है वेसर कोई कितना भी सुंदर हो मैं अपने पैसे भी उसको छोना पसंद नहीं करूँगा क्योंकि अब मैं समयकसम मागंड ये नाम का व्यक्ति था उसने उनको नमस्कार किया और वो दोनों पती पती ने उनकी इसरण में गए और वहां वो अनागामिक हुए मगर जो मागंडिया थी मागंडिया को अपने सुंदरे पे अपने रूप पे बड़ा घबंड था और जब उसने भग्नवान बुद्ध के ये वचन सुने कि वो मलमुत से भरा हुआ सरीर होता है और वो ऐसे चीज़ को किसी को अपने पाउं से भी छुना नहीं चाहेंगे क्योंकि अब वो समय सब बुद्ध हो गए और उसके आवशकत अब नहीं है तो वो पूरे जीवन भर के लिए भग्नवान बुद्ध की बैरी हो गई दुस्मान हो गई चुकि वो दोनों अनागामिक हो गए उन्होंने स्रण भग्वान बुद्ध की लेली जो उसके माता-पिता थे वो अकली रह गई तो जो मागंडिया उसके चाचा थे चाचा के पास वो रहने लगी एक बार वो चाचा के साथ कौसंबी में गई कौसंबी में जाने के बाद में जो राजा उद्यन थे राजा उद्यन को वो पसंद आई और राजा उद्यन ने मागंडिया से शादी कर ली और उसे भी पट्रानी बनाया अब कहानी के अंदर सामावती भी पत्रानी है और मागंडिया भी पत्रानी है मागंडिया भगवान बुद्ध की जीवन भरकी बैरी है क्योंकि किसी इस्तरी को अगर अपनी सुन्दर्ता पे बड़ा घवंड हो बड़ा अभिमान हो बड़ा मान हो और वो उसी में जीती हो उससे बहान निकल पाए और कोई उसकी सुन्दरता के बारे में ऐसे शब्द कह दे जाने में या अंजाने में या सच में जो सही बात है वो कह दे तो वो सत्यताशी तरसे नहीं देखती वो बुद्धी पे उसको नहीं प्रक्ति और वो उसको दिल से लगा लेती है और वो उसकी जीवन भर के लिए दुस्मन बन जाती है ये इस्त्री का एक गुण है, ये मागंडिया के अंदर भी था अब सामावती, मागंडिया, रोदेन, तीन लोग वहाँ होगे कौसंबी के राज घर घराने में, आगे की कहानी और भी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग हो जाती है बुद्ध चारी का करते हुए कौसंबी आते है कौसंबी में जो घोसित हैं, वो उनके लिए एक आराम यानि बिहार बनवाते हैं इसको घोसित राम भी बोला जाता है तो घोसित वहां के तीन नगर सेट हैं, एक घोसित हैं, एक कुप-कुठ हैं और एक पावारिक हैं तीनों ही उनकी सेवा में लग जाते हैं और تीनों ही उनकी सिस्षे बन जाते हैं उनके सिस्य बनके उनकी सेश्य सेवा करते है उधर राजमहल के अंदर एक खुजूत्रा नाम की दासी है सेवी का है जो सामावती की सेवी का है पिरमुक सेवी का वो सामावती उसको रोज आठ तासापण यानि मुद्रायं देती है फूल खहिदने के लिए जो उसे सुवह फूल खहिद के लाने होते है खुजुत्रा थोड़ी कुबड़ी है इसलिए वो जाती है और चार मुद्राओं का फूल खहिदती है चार मुद्रायां रोज बचा लेती है ये उसकी देनिक जो चर्या थी उसके अंदर ये बात चलती रहती है जब भवान बुद्ध वहां आते हैं तो जो दुकांदार होता है जो फूल बेशता है वो खुशुत्रा से कहता है कि आज मैं बहुत ज़्यादा बिजी हूँ बहुत ज़्यादा मैं आज व्यस्त हूँ और तुम थोड़ा सा मेरी मदद करो क्योंकि मैं अपने फूल भग्नमान बुद्ध को अर्पित करना चाहता हूँ और उसके बद्ले में मैं तुमें और फूल दूँगा तुम तब तक थोड़ा मेरा काम में मदद करो क्यों तरह इस प्रिस्ताब को मान ले लेती है क्योंकि उसे आज ज़्यादा फूल मिलने वाले है और वो भी फूलों को लेके भग्नमान बुद्ध के जहां गोसितराम बिहार है वहां जाती है और वहां जाके उनके वचनों को उनकी वानी को सुनती है जब वो उनके वचनों वानी सुनती है तो उसे इस बात का एसास होता है कि जो जीवन वो जी रही है, चोरी का जीवन, चार मुद्राएं रोज चुराने का जीवन, उससे तो उसके सरीर की और उसके मन की हानी बहुत ज़ादा है, अब के बाद वो ऐसा नहीं करेगी, और वहां से वो सोतापन होती हुई आती है, और जब वो रानी के पास फूल लेक आई है, और आठ मुद्राएं कासरपन जो बापिस कर रही है, क्या कारण है, तब वो बताती है कि मैंने जीवन भर जब भी फूल लिये, चार मुद्राएं रोज चोरी की हैं, और मैं ये काम करती थी, तो सामावती ने पूछा आज क्यों नहीं किया, तो उसने बताया कि आ प्राटने की बजाए, उससे कहती है कि ठीक है, तुम हमें वो बताओ, जो भग्रमान बुद्ध ने तुमें बताया है, और वो अपनी 500 सहलियों के साथ में तैयार होके अच्छे मन से वो बात सुनती है, खुजुत्रा ऐसे के ही, ऐसे सब्द जो वहाँ से सुने है, जो वा अनुयाई हो जाती है, उनकी ये बात चलती है, तो वो भगवान बुद्ध को देखने के लिए, उनकी चारिका को देखने के लिए, अपने महलों में जो छिद्र हुए हुए हैं, जो ज़रों के हैं, जो खिलकिया हैं, उनसे वो भगवान बुद्ध को आते जाते देखती ह जब वो नगर में चारिका के लिए आते हैं और वो 500 पांसो सहलिया महिला वहां खड़े होके और उनका बुंदन करती है उनकी स्तुति करती है एक दिन जो मागंडिया थी मागंडिया वो 500 सहलियों से पूछती है कि तुम लोग ऐसा क्या करते हो सुबह सुबह चूपि उनको म मन का पता नहीं है क्योंकि मागंडिया आज इवन भर के लिए भगवान बुद्ध की दुस्मन बनी हुई है क्योंकि उसके रूप सुंद्रे को उन्होंने मलमूत का सरीर बताया था और छूने से भी मना करने की बात कही थी ऐसा जानकर मगर चूपि वो जो सहलिया है उनको पता नहीं है तो वो अपने जो उनका सरल चतह सरल मने उससे बताती है कि हम भगवान बुद्ध का वंदन करती है जब भी वो यहां से आते जाते हैं ये सुनकर उसको पूरे सरीर में आग लग जाती है क्योंकि वो तो पहले सही उनकी दुस्मन है और वो जो राजा उदेन ह होता है राजा उदेन को कहती है कि देखो ये बात बाहर जा रही है ये बाहर के संपर्क में है और ये ऐसे ऐसे करती है कोई भी घटना घट सकती है वो राजा उदेन जब सामावती से पोचता है तो सामावती कहती है कि हम भगवान बुद्ध की वंदन इस्तुत्वी करते ह वो राजा उदियन क्या करता है कि उन खिडकियों को जहरोकों को बंद करा देता है और बंद कराने के बाद में रासामावती को कुछ नहीं कहता ये असफल होने के बाद में क्योंकि कहानिया बहुत सारी है और लंबी है या सफल होने के बाद में मागंडिया कुछ पैसे देके गुंडों को भिजबाती है और उनके पीछे लगाती है जो भिक्कु चारीका करने के लिए आते हैं जो चारीका करते हैं उस समय भिक्कु संग में जो आनन्द होते हैं वो जाके भग्वान बुद से कहते हैं कि यहां जो लोग हैं हमें प्रशान कर रहे हैं और हमें यहां से चलना चाहिए भग्रवान बुद्ध कई गाता हैं उसे बताते हैं और कहते हैं कि नहीं हमें यही रेना चाहिए और साथ दिन के बाद में ये जो गाली गरवश का जो महावल है जो दुखत महावल है या जो ऐसा महावल बनाया गया है ये अपने आप खतम हो जाएगा लोग ठक जाएगे ये बाद सच्छा और साथ दिन के बाद के अंदर ही वो लोग ठक जाते हैं मागंडिया का ये बारवी विफल हो जाता है उसके बाद मागंडिया एक चाल और चलती है उसे पता चलता है कि जो भगवान बुद्ध का अनुयाई होता है वो जी भत्या नहीं करता ऐसा जानकर वो अपने चाचा, जो मागंडिय चाचा हैं उनको बलाती है और उनसे आँघ पक्षी जीवित और आँट पक्षी म्रत लाने को कहती है और वो फिर राजा से कहती है कि देखो ये मैं तुम्हारे लिए आठ पक्षी में ने पकड़वाए हैं जंगल से आप इनका स्वाधिस्ट बोजन करें और इनको पकाएं राजा कहता है कि इनको अच्छा कौन पकाएगा तो वो मागंडिया कहती है कि ये 500 जो सहलियां हैं और ये सामावति की सहलियां ये बड़ा अच्छा खाना बनाती है आप इनसे बनवाई है ये बहुत बड़या खाना बनाएंगी राजा मागंडिया जो राजा उद्यान होते हैं वो मागंडिया की बात मानते हुए और वो जीवित पक्षी हैं महाँ भिजबाते हैं मगर जो सामावती है वो जीवत्या के लिए माना कर देती है तो मागंडिया भढ़काती है कि देखो उसने आप एक कहने पे इनकी जीवत्या नहीं की और खाना नहीं बनाया मगर अगर यही पक्षी वो बुद्ध के लिए पकाने के लिए आपका होगे तो वो पका देगी ऐसा जान कर राजा उद्यान दुवारा से पक्षी भेजते हैं और आदेश देते हैं कि ये बुद्ध के लिए खाना बनाए जाए इस वार जो मागंडिया है वो जीवित पक्षी ना भेज़के मृत पक्षी भेजती है और मृत पक्षी जब सामावधी के पास पहुंचते हैं तो सामावधी कहती है ये हमारा काम है हम इसको अच्छे से कर देंगे और वो भोजन को पका देती है उस मास को पका देती है क्योंकि वो मृत मास है मृत मास तो मट्रियल के बरावर होता है तब राजा को वो मागंडिया भढ़का दी कि देखो बुद्ध के लिए तो इसने जीवत्या कर दी मगर आपके लिए नहींगी ये आपकी सगी नहीं है ये आपकी पत्रानी आपके आदेश के अनुसार नहीं चलती है ये बुद्ध के आदेश के अनुसार चलती है ऐसा करके उसमें भढ़काया बहुत टाइम लगा वो हर छोटी बड़ी बात पे राजा उद्यान को भढ़का दिर रहत जाती थी उसके बाद क्योंकि राजा उद्यान की तीन रानिया थी और वो बारी-बारी से अपनी रानियों के महल में चाते थे तो जब सामावती का नमबर आया तो मागंडिया ने अपने चाचा मागंडिया से एक साप मंगाया और साप को उस बांसरी में छुपा दिया जिस बांसरी को राजा बजाता था और उसको फूल से बंद कर दिया फिर वहाँ ऐसा नाटक किया कि जैसे सामावती ने साप छोड़ा है और वो मारना चाहती है और बड़ा शोर स्राव मचाया और उसने सामावती प में चड़ाया तो उसने देखा कि सामावती और उसकी पांसो सेलिया बलकुल शान्त और विपस्टना मुद्रा में हैं उनकी तरंगे इतनी जबजस्त और इतनी अच्छी तरंगे आ रहे थी कि राजा के हाथ से तीर चला ही नहीं राजा को बड़ा अशर्य हुआ उदेन को कि ऐसी क्या बात है उसका मतलब ये सच है और उनकी सच्चाई जानकर राजा बहुत खुस हुआ और उसको सामावती कहा कि आप एक वर मांगो वर का मतलब है स्रेश चीज आप मांगो तब सामावती कहती है कि भगवान बुद्ध पिर्टे दिन यहां आएं और महल में आके उ पिर्टे दिन उनके महल में आके और वहां बुद्ध बारी करें प्रवचंद है और जो धम देशना है उसको करें तो बुद्ध ने बड़े नमता से कहा कि बुद्ध जो होते हैं वो लगातार एक जिगे नहीं जाते कभी भोजन के लिए पिंडपात के लिए चारिका के ल पिर्टे बात वो बहुत खुस होती हैं लभानवित होती है 500 उनकी जो 500 असेलिया होती है और दान में दे देती है आनन्द 500 उड़ना लेकर बहमूले उड़ना लेकर बिहार में आ जाते हैं राजा उद्यान को जब यह पता चलता है कि आनन्द kो 500 उड़ना दिये गए तो प्राजा उद्देर ने सोचा कि क्या ये ओड़ना बेचते हैं जो इतने सारे ओड़ना लेगे तब वो आनन्द से पोचते हैं कि आप क्या करते हो जो जी चीवर या ओड़ना आपको मिलते हैं एक कहानी है जो बताते हैं और जो सच भी है तब आनन्द उन्हें बताते हैं कि ह हम चीवर उनको देते हैं जिनकी आवश्कता होती है जो पराने चीवर होते हैं उनको फिर हम बिचा लेते हैं और ज़्यादा पराने चीवर होते हैं तो हम उनका तोलिया बना लेते हैं और ज़्यादा पराने चीवर होते हैं तो हम उनको पायदार बना लेते हैं और ज़्या राजया ने कहा कि मैं बलकुल प्रसंद हुआ धन्य हुआ कि आप इतना अच्छा इस्तेमाल करते हैं और मेरी तब से 500 चीवर और राजया उद्यान उनको 500 चीवर और देते हैं तो मागंडिया के सारे के सारे जितनी भी चाले हैं वो लगातार लगातार उल्टी पढ़ती जा जाते हैं तो पैसे देके गुंडों को और 500 सहलियों से राजया जो रानी सामावती है उनके महल को दर्वाजा बंद करके और आग लगवा देती हैं आग लगवा के उनको जीते जी जलवा देती हैं भगनवान वो से जब पूछा जाता है कि जो 500 ये इस्तरिया मिर्टु को प्राप्त हुई हैं उनकी क्या इस्तिती है तो वो बताते हैं कि कुछ इनमेंसे सोतापन हुई हैं कुछ इनमेंसे सगदागामी हुई हैं कुछ इनमेंसे अनागारिक हुई हैं अनागामी हुई हैं तो इस तरह से वो उनकी सिती बताते हैं राजा उद्यान को जब पता चल कि सामवती बड़ी दुस्मन थी, कभी साप छोड़ती थी, कभी कुछ करती थी, अच्छा हुआ किसी मेरे सुपचिंतक ने मुझे बचा लिया, और मैं उस सुपचिंतक का बड़ा आभारी हूं, और मैं उसके बड़ी सेवा करना चाहता हूं, मागंडिया अपने दम में आके सारी बात उगल देती है कि उसने किया है, और अपने चाचा, जो मागंडिया चाचा था और बाकी जो रिस्दार थे, उनकी मदद से किया है, राजा कहता है कि आप उनको बुला लीजिए, मैं उनको इनाम दूँगा, और उनको जितने भी रिस्दार वगरा थे, उन सब को बलाते हैं, राजा उन सब को बलाके और उनका बड़ा खत दरी करता है, फिर उनको नाभी तक जमीन में गलवा देता है, उसके बाद उनको हातियों से कुचलवा देता है, और उनके जीवित उनको आग में लगा देता है, उसके बाद उसके टुकड़े करके, और मागंडि कहानी का सामवती कहानी का अंत होता है जो कथाएं कहीं कहीं हैं उनकी गाथा 2.1 इस प्रिकार है अप्प मादो अमत पदंग पमादो मच्चूनो पदंग अप्प मत्ता ने मियंती ये पमत्ता यथा मता अप्प मादो अमत पदंग अप्प मादो का मतलब है ए पमाद वाला यानि कि जो प्रमाद ना करता हो जो संयत हो यानि कि जो राग दोयस में लिप्त ना हो उसको बोलते हैं ए प्रमादी या ए पमादो ए प्रमादी बोलते हैं उसको संस्कायद भासा में और पमादो यानि पमादो ए पमादो बोलते हैं उसको पाली भासा में अमत्पदंग का मतलब है एक होता है मत्प माने होता है जो नर्षी में रहे जो संयमित ना रहे जो राग दोयस में लिप्त रहे उसको बोलते हैं ये बड़ा मत्फ है मत्थ का मतलब, यहां मस्त से भी आता है कि रह बड़ा मस्त घूम रहा है यानि बड़ा मत्थ है और एमत्थ का मतलब है कि जो सहयमित हो, राग दे से दूर हो और जिसने अपने आपको बराईयों से बचा लिया है उसको एमत्थ बोलते है और जो ऐसा व्यक्ति होता है वो उसको बोलते है एमत पदंग यानि कि उस पदवाला है पमादो पमादो का मतलब है जो परमाद करने वाला व्यक्ति है पमादो मच्चू का मतलब है यहाँ पे मच्चू जो बोलते है वो है मिर्टू पाली में जो मच्चू है उसको संस्कायद भासा में मिर्टू बोलते हैं यानि जो पमादो है जो राग दोयस से लिप्त है मच्चू नो पदन का मतलब है कि वो मिर्टू के पद को प्राप्त होता है वो बड़े दुख में बहुत परिशानी में और मिर्टू के समान पद में रहता है अप मत्ता ने मियंती अप मत्ता का मतलब है ए पमाद वाला गुण हो गया यानि जिसमें ए परमाद का गुण हो जिसमें लाग दोयस से युक्त ना रहने का गुण है एमत्ता ने मियंती यानि ऐसा व्यक्ति जो परमाद नहीं करता ने माने नहीं और मियंती माने मरता है ये पमत्ता यथा मता ये माने जो पमत्ता माने जो परमाद में रहने वाला है यथा माने जैसे और मता माने मृत के समान या मिलकुल जो असयमित होता है उसके समान वो होता है ये पहली गाथा है इस गाथा की 2.1 यानि किस्मी उसका ये गाथा का सार है एक बार में हिंदी में आपको फिर बता देता हूँ अपमादो अमत पदंग पमादो मच्चुनो पदंग यानि कि जो एपरमाद में रहता है जो रागदोय से दूर रह जाता है वो अमरत पद यानि कि जो निर्माण पद होता एक प्रैसे जो उच्टतम पद होता है साधना का उसको प्राप करता है और जो प्रमादी होता है उसको लगबग मत प्रद्यानी मिट्टू के समान वो पद उसे मिलता है और जो ए प्रमाद वाले लोग हैं वो कभी नहीं मडते और जो प्रमाद वाले व्यक्ति हैं जो राग दूस प्ले रहते हैं तो समझो जैसे जिये ही नहीं है वो तो मरे के समान ही रहते हैं यानि कि जो रागदोयस में व्यक्ति रह रहता है जो प्रमाद में रहता है वो लगवग मरे के समान होता है और जो रागदोयस में लिप नहीं रहता है वो अमरतपद यानि निर्माणपद निबानपद के साथ में लगबग रहता है 2.2 और 2.3's के बाद लगातार है ये गाथा और कथा जो अपमाद वक्की हैं ये बहुत मशूर कहानी है और बताते हैं कि सामावती का जो एरिया है सामावती का जो टेम्पल है यो दिल्ली के पास में आरके परम के पास में है आरके परम के पास में समराट असोक ने वहाँ अपना सिलालेक भी लगवाया है जो सिलालेक आज भी वहाँ पर है और कालका जी का जो मंदर है वो बताते हैं कि वो रानी सामावती का टेंपल है ये कहानी कमासपुर की और दिल्ली के आसपास की है और दिल्ली के आसपास जो गेटर कलास का और कलास कलामनी का एरिया है वो बड़ा फेमस है उसकी जो पहाड़ी है वो पहाड़ी उस कहानी को बार-बार बताती है ऐसा इत्यास कर बताते हैं वहाँ जो सिलालेक है वो नेट पर देखा जा सकता है सिलालेक पूरी तरह से असोग प्ली लिपी में लिखा हुआ है, धन्यवाद. क्यांकि घ्नात्त, ऐस कि अर्णीक वर्र pour दोंछान, इसक्माद, क्याऊप तरुछै कि ऎ सक्माद, कि विखा उसी ओद्धे हुआ है, देस्क्राई है कि आई परेकित को उसा yup उसे आध connectivity है, कि अन्यवाद, अन्यवाद एक शन्यवाद.